उठाने से डर नहीं लगता? ऐसे अक्सर कहा जाता है कि साठ के बाद थोड़ा सा इक्विटी से ना आपको निकलना शुरू कर देना चाहिए, थोड़ा सा और कंजर्वेटिव इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए क्योंकि जोखिम बहुत ज़्यादा होता है।
नहीं कोई नहीं, अभी तो ऐसा कुछ नहीं है। आप बता दें तो मैं वैसे उस राय को मान लूंगा। As your advice I will accept it.
नहीं नहीं नहीं, इनफैक्ट आप तो बहुत अच्छा उदाहरण पेश कर रहे हैं हमारे दर्शकों के सामने और हमेशा से इक्विटी में आपका भरोसा रहा है, इसी तरह से आप हमेशा से स्टॉक्स खरीदते आए हैं।
हाँ, बहुत दिन है। हाँ, मेरे पास बहुत हैं, काफी हैं मेरे पास। एच डी एफ सी भी है मेरे पास, कोटक महिंद्रा भी है मेरे पास, कोल इंडिया है, टेक महिंद्रा है, सब है मेरे पास।
हाँ हाँ, क्या स्ट्रैटेजी क्या अपनाते हैं आप?
बस जो मूड आता है खरीद लेता हूँ।
अच्छा।
एक्चुअली क्या है, जो भसीन जी, जो भसीन जी है ना, उनकी राय को मैं ज्यादा वैल्यू देता हूँ, थोड़ा सा वेट देता हूँ उनकी, उनको बहुत ज्यादा वेट देता हूँ मैं।
<laughs> जी, फॉलो करते हैं आप उनको। जी जी।
हालांकि उनके दो चार शेयर मुझे बहुत लॉस है, जैसे ए यू फाइनेंस है, स्मॉल फाइनेंस है, ग्रेन्यूल्स है, इनमें काफी लॉस है मुझे, लेकिन कोई बात नहीं, ये तो चलता रहता है।
हम्म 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 हम्म। चलिए सरफराज जी, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और इस शो के माध्यम से हमारी कोशिश भी यही है कि आप जैसे दर्शक अपने सवाल हमारे सामने रखें और आपका जो पूरा पोर्टफोलियो है उससे सीखने को बहुत कुछ मिलता है। पचहत्तर साल की उम्र में भी आप इक्विटी में और शेयर बाजार पे भरोसा रखे हुए हैं, ये अपने आप में काबिल तारीफ है। दोनों ही स्टॉक पे मैं सवाल पूछती हूँ, नियर टर्म नजरिया एक जान लेते हैं राजेश से। राजेश बताइए, S B I seven sixty, Escorts twenty eight ninety nine.
First of all Sarfaraz ji को बेस्ट विशेस, हेल्दी और लॉन्ग जिए और लॉन्ग ऐसा बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाए वो। SBI और एस्कॉर्ट दोनों भी एक आउट परफॉर्मर रहे हैं एंड एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इन द नियर टर्म भी एक अच्छा प्रॉफिट सर को दे सकते हैं। Eight fifty five to eight sixty जो है नियर टर्म में स्टेट बैंक में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। On the other on the other hand Escorts भी काफी अच्छे ऑल टाइम हाइस पे ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ से भी thirty seven hundred, thirty seven fifty Escorts में एक्सपेक्ट कर सकते हैं।